हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके यूट्यूब चैनल AGRIPARADISE में। इससे पहले वाले वीडियो में हमने एक्सरसाइज 1.1 घातांक सिद्धांत की डिस्कस की थी और उसमें बहुत से क्वेश्चंस कराए थे और उसी पैटर्न पे बहुत से क्वेश्चन एक्सरसाइज 1.2 में आपको देखने को मिलेंगे। उससे जो अलग तरह के क्वेश्चन है वो इस वीडियो में आपको डिस्कस करने जा रहे हैं। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन आप देख सकते हैं A square minus B square और पावर है एक बटा दो और ए माइनस बी पावर है three upon two, A plus B power है माइनस एक बटा दो। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है तो सबसे पहले इस क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे लिखा हुआ है A square minus B square, तो इसका एक फार्मूला होता है A square minus B square का A plus B into A plus B. तो इसी फार्मूले का हम यूज़ करेंगे और जो घातांक सिद्धांत का जो रूल है उसको अप्लाई करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ से इसमें फार्मूला अप्लाई करेंगे, इसका लिखेंगे ए प्लस बी और यहाँ से आएगा आपका ए माइनस बी, ओके। और ये पावर जो है आपकी है एक बटा दो। तो इस तरह से हमने A plus B A minus B जो है फार्मूले का यूज़ किया और यहाँ से A minus B whole power बनेगी आपकी थ्री अपॉइंट टू, ये आपका रहेगा ए प्लस बी माइनस एक बटे दो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है कि होल पावर पे एक बटा दो है तो इस पावर का जो हो जाएगा इसके अंदर मल्टीप्लाई, यहाँ पे पावर वन है, वन से मल्टीप्लाई वन अपॉइंट टू ही आएगा और ए माइनस बी की पावर भी वन है तो one into one upon two यानी कि वन अपॉइंट टू आएगा। तो पावर का कर देंगे अंदर मल्टीप्लाई, तो यहाँ से ए प्लस बी एक बटा दो ए माइनस बी इसकी जो घात है वो ए एक बटा दो हो जाएगी। यहाँ से फिर इसको लिखेंगे थ्री अपॉइंट टू और ए प्लस बी पावर हो गई माइनस एक बटा दो, ठीक है। अब यहाँ से जो देख सकते हैं ए प्लस बी और ये वाला बेस, यानी कि मल्टीप्लिकेशन में जब बेस सेम होता है तो पावर ऐड हो जाती है, तो हम ये बेस और इस बेस को साथ में लेके पावर को सॉल्व करेंगे, यानी कि लिखेंगे ए प्लस बी एक बटा दो और ये वाली पावर है माइनस एक बटा दो, तो माइनस एक बटा दो यहाँ पे कर देंगे। और इसी तरह से ये वाला जो बेस है A minus B A minus B, इसका भी साथ में हम जो है घातांक सिद्धांत का प्रयोग करेंगे, यानी कि वन अपॉइंट टू और ये पावर कर देंगे थ्री अपॉइंट टू। तो यहाँ से one upon two one upon two, ये प्लस की वैल्यू है, ये माइनस की, जब सेम वैल्यू होती तो पावर ये कैंसिल हो जाएगा स्टेप, यानी कि ए प्लस बी जब इसको माइनस करेंगे एक बटा दो से तो पावर आपको मिलेगी ज़ीरो। यहाँ से ए माइनस बी, अब यहाँ से देख सकते हैं एक बटा दो और तीन बटा दो, यानी कि जो हर है वो है बराबर दो, तो यानी कि एक प्लस तीन जोड़ के कितना हो गया चार, तो यहाँ से हो गया आपका चार बटा दो, ठीक है।
तो इस तरह से दो से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो ये मिलेगा। अब यहाँ पे क्या है, ए प्लस बी की पावर है ज़ीरो। जब किसी की भी पावर अगर ज़ीरो होती तो उसकी वैल्यू होती है वन। तो यहाँ से इसकी वैल्यू आपको मिल जाएगी one into A minus B whole power कितनी आपकी बची है दो। तो यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा ए माइनस बी की पावर दो। तो इस तरह से ये आपका फाइनल आंसर हो गया। तो करना क्या है, सबसे पहले ये देखना है क्या इसमें कोई फार्मूला यूज हो रहा है, नहीं यूज हो रहा है। तो यहाँ पे देख सकते हैं A square minus B square, तो A plus B A minus B, okay. फिर पावर का अंदर मल्टीप्लाई कर दिया। फिर यहाँ से अब हम ये देखेंगे मल्टीप्लिकेशन में जो आपके बेस हैं वो बराबर जो मिल रहे हैं उनकी पावर को हम विद साइन ऐड कर देंगे, यानी A plus B A plus B power one upon two one upon two, इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो जीरो मिलेगा। इसी तरह ए माइनस बी और ए माइनस बी इसका भी बेस सेम है, तो इसकी पावर वन अपॉइंट टू है, यहाँ पे थ्री अपॉइंट टू है। तो इस फ्रैक्शन को सॉल्व करेंगे तो फोर अपॉइंट टू आएगा, इसको कैंसिल आउट करेंगे टू टू जा फोर, यानी कि टू पावर मिलेगी। पावर अगर जीरो है तो हमेशा याद रखेंगे कि उसकी वैल्यू क्या हो जाती है, वन हो जाती है। तो इस तरह से फाइनल आंसर हो गया। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। यहाँ पे under root A plus B under root A minus B, इसका आपको मल्टीप्लाई करना है under root A plus B और under root A minus B से। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये वाली जो वैल्यू है आपकी प्लस, मतलब ये इसमें प्लस की हुई है और यहाँ पे क्या हुआ माइनस हुआ है। ये वैल्यू इसका देख सकते हैं, ये वाली value under root A plus B और ये under root A plus B और यहाँ से माइनस, यानी कि दोनों जो ये प्लस, मतलब इसको हम क्या कर सकते हैं कि जो under root A plus B है अगर हम इसको ए लेट कर लेते हैं और under root A minus B जो है इसको अगर हम बी मान लेते हैं, ओके, ये स्मॉल में दिया था हमने, कैपिटल, कैपिटल लेटर में यहाँ पे लेट कर लिया, ओके। तो यहाँ से जब वैल्यू वापस रखेंगे तो यहाँ से हमें मिलेगा ए प्लस बी और यहाँ दूसरे ब्रैकेट में मिलेगा ए माइनस बी, ठीक है, A plus B A minus B. तो यहाँ से एक फार्मूला नज़र आ रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन में भी हमने बताया था A square minus B square. तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं A square minus B square. लेकिन हमने क्या किया, ए को ये लेट किया था ना, तो हम वापस ए की वैल्यू जो थी वो वापस वैल्यू को पुट करेंगे ए और बी के प्लेस पे। तो यहाँ से पुट करते हैं under root A plus B का square minus under root A minus B का स्क्वायर, ओके। जब एक बात याद रखेंगे, जब अंडर रूट में वैल्यू होती है उसका स्क्वायर करते हैं तो अंडर रूट आपका कैंसिल हो जाता है। तो इसी तरह से आपका आ जाएगा ए प्लस बी यहाँ से और ये आपका आ जाएगा minus A minus B, okay.
फिर क्या करना, इस माइनस का अगर हम मल्टीप्लाई कर देंगे इस ब्रैकेट के अंदर, जब भी ब्रैकेट को ओपन करते हैं और बाहर होता है माइनस, तो जितने भी अंदर के ब्रैकेट के अंदर के जो भी साइन होते हैं वो सारे चेंज हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपका क्या है, प्लस है तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, और आपका ये वाला माइनस माइनस का मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस। यहाँ से ये प्लस का ए है और ये माइनस का है, तो ए से ए हो गया कैंसिल, बी प्लस और प्लस बी, यानी कि यहाँ से जुड़ के आ जाएगा टू बी। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व हुआ। देखते हैं एक बार और समझ लेते हैं कि इसका मल्टीप्लाई आपको इससे करना था। तो सबसे पहले हमने देखा कि हमें फार्मूला मिल रहा है ए प्लस बी और ए माइनस बी का, तो इस तरह से हमने लेट किया, फार्मूला यूज़ किया, A square minus B square, वापस वैल्यू हमने पुट कर दी ए की जो under root A plus B थी और बी की जो under root A minus B थी। तो इस तरह से जब स्क्वायर अंडर रूट का करेंगे, स्क्वायर अंडर रूट कैंसिल हो जाएगा, इसका भी यहाँ से कैंसिल हो गया, ए प्लस बी, अब माइनस का मल्टीप्लाई किया तो इस तरह से सॉल्व होकर टू बी आ गया। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन समझते हैं। यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस एक्स की घात माइनस दो और इस तरह से ये लिखा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ आपका प्लस वन है, यहाँ पे क्या है, माइनस वन है। तो यहाँ से इस क्वेश्चन को ऑब्जर्व करेंगे, सबसे पहले ये वाली वैल्यू सेम दिख रही है और ये सेम दिख रही है, और यहाँ आपका आपका वन है, ये माइनस का वन है, यानी यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको जो आपका एक्स स्क्वायर प्लस एक्स की घात माइनस दो है इसको हम लेट कर लेंगे ए, यानी कि इसको हम लेट कर लेंगे ए, और जो आपका वन है इसको हम लेट कर सकते हैं बी। ओके, तो यहाँ से आपका मिलेगा ए प्लस बी और यहाँ से मिलेगा ए माइनस बी। ओके, तो इस तरह से ये फार्मूला फिर बन गया A square minus B square का, A square minus B square. जो हमने वैल्यू लेट की थी उसको वापस रखेंगे, एक्स की घात दो प्लस एक्स की घात माइनस दो, इसका स्क्वायर करेंगे माइनस आपका वन का स्क्वायर यहाँ पे होगा। ओके, तो अब यहाँ पे क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, फार्मूला होता है ए प्लस बी का whole square, A square plus B square plus two A B, तो उसको यहाँ पर हम अप्लाई करेंगे। कैसे करते हैं देखिएगा, एक्स स्क्वायर यहाँ पे इसका स्क्वायर करेंगे प्लस बी स्क्वायर यानी इसका स्क्वायर हो गया, प्लस क्या करेंगे two multiply A into B, B के प्लेस पे है एक्स की पावर माइनस टू, और ये वन का स्क्वायर जब करेंगे तो आपका वन आ जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे क्या है कि ये स्क्वायर लगा हुआ है यानी कि टू टू, यानी कि इसका पावर का हो जाएगा मल्टीप्लाई, एक्स की power m whole power n होती तो मल्टीप्लाई हो जाता है। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं एक्स की पावर दो दूनी चार, इसी तरह प्लस एक्स की घात माइनस दो दूनी चार। याद रखेंगे इस माइनस दो का स्क्वायर नहीं करना है, पावर का पावर से मल्टीप्लाई होगा। Okay, minus two into two करेंगे तो माइनस फोर आएगा, इस चीज़ को याद रखेंगे। और यहाँ पे टू, यहाँ पे एक्स लिखेंगे टू माइनस टू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो बेस है मल्टीप्लिकेशन में वो सेम है, एक्स है, और जो पावर है आपकी एक प्लस है एक माइनस है, तो हमने प्लस टू और माइनस टू यहाँ पे लिख लिया। ओके, यहाँ से अब लिख देंगे इसको माइनस का वन, माइनस वन, ये हो गया आपका। यहाँ से टू से टू कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से आपको मिलेगा ज़ीरो, यानी इसको लिख सकते हैं x की पावर फोर प्लस x की power minus four plus two, यहाँ पे इंटू एक्स की पावर आपको मिलेगा ज़ीरो। ओके, और अभी हमने बताया था कि जब भी आपका अगर पावर किसी की भी ज़ीरो है, यानी x है, कोई नंबर है, तो हमेशा उसकी वैल्यू वन होती है। तो इसकी वैल्यू वन होने की वजह से x की पावर फोर इसको फिर से लिखेंगे, और यहाँ पे टू इंटू वन, क्योंकि x की पावर ज़ीरो की वैल्यू हो गई वन, यानी कि टू माइनस वन करेंगे तो यहाँ से आपको मिल जाएगा x की पावर फोर प्लस x की पावर माइनस फोर, और दो से वन जब घटाएंगे यानी कि क्या मिलेगा आपको, दो मिल जाएगा। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं इस तरह से क्वेश्चन लिखा हुआ है। तो यहाँ से सबसे पहले इसको जब हम देखेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस एक्स की घात यहाँ पे माइनस टू है और ये वाली वैल्यू इसके सेम है, यहाँ पे प्लस वन है, यहाँ पे क्या आपका माइनस वन है। तो यहाँ से हम इसको क्या कर सकते हैं, इतनी वैल्यू को अगर हम ए लेट कर लें और वन को अगर हम बी लेट कर लें तो आपका फार्मूला बनेगा ए प्लस बी और ए माइनस बी, यानी कि A square minus B square. तो उसी को हमने यहाँ पे इसको ए लेट किया, बी को मतलब वन को बी लेट किया, तो फार्मूला बन गया A square minus B square. वापस ए की वैल्यू जब हमने यहाँ पे रखी तो यहाँ से इस तरह से बनेगा, बी की वैल्यू वन रख दी, ठीक है। फिर क्या करना है आपको, फिर एक फार्मूला बन रहा है यहाँ से ए प्लस बी का whole of square, A plus B का होल ऑफ स्क्वायर वो होता है आपका A square plus B square plus two A B, यानी कि x जो एक्स स्क्वायर है आपका ए है तो ए का स्क्वायर, एक्स की घात माइनस दो है ये आपका बी है तो बी का square plus two A into B minus one. Okay, यहाँ से अब पावर का पावर से होगा मल्टीप्लाई, क्योंकि पावर पे पावर है तो टू टू जा फोर हो गया, टू टू जा आपका आपका माइनस का फोर हो गया। ओके, यहाँ से क्या है x की पावर यहाँ पे आपका मल्टीप्लिकेशन में जब बेस सेम होता है तो पावर विद साइन ऐड होती है, यहाँ कि प्लस का टू या माइनस का टू लिख लिया, टू से टू कैंसिल हुआ, आपका ये माइनस वन साथ में चल रहा है। ओके, तो यहाँ से क्या है आपका कि जब हमने कैंसिल किया टू से टू तो यहाँ से जीरो मिला हमको, तो टू एक्स की पावर जीरो, अगर किसी की पावर जीरो होती है तो हमेशा उसकी वैल्यू होती है वन, यानी कि टू का मल्टीप्लाई में टू का मल्टीप्लाई जब वन से कराएंगे तो आपका टू मिलेगा और ये आपका माइनस वन साथ में माइनस वन लिख लिया। अब यहाँ से आपको ये सब साथ में लिखते रहना है, एक्स की पावर फोर प्लस एक्स की पावर माइनस फोर, और दो से जब वन को हम घटाएंगे तो आपको मिलेगा वन। तो इस तरह से x की पावर फोर प्लस एक्स की पावर माइनस फोर प्लस वन, ये आपका फाइनल आंसर हुआ क्वेश्चन नंबर थ्री का। ओके, इस तरह से सॉल्व करेंगे इसको।
चलिए अब क्वेश्चन नंबर फोर, यहाँ से इस तरह से क्वेश्चन नंबर चार आपका लिखा हुआ है। तो ए की पावर एक्स देख सकते हैं किस तरह से है। तो सबसे पहले यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए, तो ए की पावर एक्स है, जब हमने बताया था कि जब आपका ए की पावर वाई है, जब इसको हम मतलब अंश पे ले जाएंगे हर को, मतलब जो भी हर पे होगा अंश पे ले जाएंगे तो उसकी पावर का जो साइन है वो चेंज हो जाएगा, यानी आपका अगर प्लस पावर है तो वो हो जाएगी माइनस। ओके, तो यहाँ से हम लिख सकते हैं ए की पावर एक्स और ये बेस है आपका ए की पावर मतलब माइनस वाई हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम यहीं पे समझाना चाहेंगे, देखो ए की पावर एक्स इंटू ए की पावर माइनस वाई है, तो यहाँ पे जब आपका बेस जो है मल्टीप्लिकेशन में सेम है तो पावर विद साइन ऐड हो जाएगी, यानी कि यहाँ पे आपका मिलेगा ए की पावर एक्स माइनस वाई। तो इसी चीज़ को हम यहाँ पे डायरेक्टली पुट करेंगे कि जिससे क्वेश्चन थोड़ा जल्दी सॉल्व हो सके। चलिए देखते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लिख सकते हैं हम ए की पावर एक्स, ये आपका वाई जो है ऊपर जाएगा तो हो जाएगा माइनस वाई। ओके, और पावर आपकी क्या है यहाँ पे एक्स प्लस वाई है। इस तरह से सेम प्रोसेस यहाँ पे करेंगे कि आपका बेस सेम है तो इस पावर को जब हम ऊपर ले जाएंगे यानी कि जेड को ऊपर ले जाएंगे तो माइनस जेड हो जाएगा, और होल पावर आपकी क्या है वाई प्लस जेड है। इसी तरह इसको लिख सकते हैं ए की पावर जेड माइनस एक्स और होल पावर के आपकी जेड प्लस एक्स है। ओके, हमने रूल बताया कि जब पावर पे पावर होगी तो पावर का पावर से होता है मल्टीप्लाई, यानी यहाँ से हम बोल सकते हैं ए की power x minus y into में होगा x plus y. Same process यहाँ पे लगाएंगे, यानी यहाँ पे हो जाएगा ए की power y minus z into y plus z हो जाएगा। यहाँ से ए की पावर जेड माइनस एक्स और यहाँ से मिलेगा आपको जेड प्लस एक्स मिलेगा। ठीक है, फिर यहाँ से क्या है कि यहाँ से एक फार्मूला बन रहा है a minus b a plus b, उसका फार्मूला क्या होता है a square minus b square का होता है, यानी कि इसको हम बोल सकते हैं x square minus y square. Okay, multiply है, यहाँ पे जब कोई सम मतलब ब्रैकेट दो लगे होते हैं तो मल्टीप्लिकेशन का ही साइन होता है। तो यहाँ से इसको फिर से लिख सकते हैं y square minus z square, यानी a minus b a plus b का ए स्क्वायर यानी कि वाई का स्क्वायर और जेड का स्क्वायर स्क्वायर। इसी तरह से इसको लिखेंगे z square minus x square. ठीक है, क्योंकि a minus b a plus b, इस तरह से आप देख सकते हैं कि मल्टीप्लिकेशन में जो आपका बेस है वो सेम है, a into a into a, तो जो पावर होगी विद साइन ऐड हो जाएगी। तो यानी हम बेस ए लिखेंगे और पावर को ऐड करते रहेंगे x square minus y square. Okay, यहाँ पे क्या है ये प्लस का वाई स्क्वायर, यानी कि इसको लिखेंगे y square minus z square plus यहाँ पे लिख सकते हैं z square minus x square. तो यहाँ से देख सकते हैं जो आपके सेम टर्म है और जो साइन जो है अपोजिट है, यानी कि प्लस का एक्स स्क्वायर माइनस का एक्स स्क्वायर ये कैंसिल होगा। इसी तरह वाई स्क्वायर से ये वाला, यहाँ से माइनस का जेड या प्लस का जेड कैंसिल हो गया, यानी से यहाँ से सब कुछ कैंसिल होने के बाद क्या मिल जाएगा हमको, ज़ीरो मिलेगा। ओके, अब अब ए की पावर ज़ीरो, यानी कि जब किसी की पावर ज़ीरो होती तो उसकी वैल्यू हमेशा कितनी आती है, वन आती है। ओके, तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर फोर का इस तरह से सॉल्यूशन हमें मिल गया। तो सबसे पहले आपको इजी वे में सॉल्व करना है, क्वेश्चन को सॉल्व करते समय हड़बड़ाना नहीं है और जो भी आपके फार्मूले यूज़ हो रहे हैं उनको ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन को लगाएंगे तो क्वेश्चन कभी भी गलत नहीं होगा और जल्दी से लगेगा और समझ में भी आएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव समझते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अंडर रूट में जितने भी आपके लिखे हुए हैं वैल्यू वो सब अंडर रूट में लिखे हुए हैं और ये मल्टीप्लिकेशन में है। तो एक बात का ध्यान रखेंगे, जो भी वैल्यू आपकी अगर अंडर रूट में जितने भी हों और मल्टीप्लिकेशन में हो तो हम उसको एक अंडर रूट के अंदर लिख सकते हैं, क्योंकि ये घातांक सिद्धांत यही कहता है कि इसकी पावर एक बटा दो है, यहाँ भी एक बटा दो है, यहाँ भी एक बटा दो है। जो पावर मतलब अंडर रूट का मतलब एक बटा दो होती तो हम उसको अंदर मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको क्या लिखेंगे, इस तरह से अंडर रूट लगाएंगे और यहाँ से A cube B C, okay, फिर मल्टीप्लाई में लिखेंगे ए बी की पावर थ्री यानी कि सी हो जाएगा, और फिर ये आपका बचा हुआ ए बी सी की पावर यहाँ पे थ्री हो गया। ओके, और फिर क्या है कि अंडर रूट जो है आपका यहाँ पे अपॉन में है under root A B C, इसको लिख लेंगे, ठीक है। अब यहाँ से क्या है कि जो एक की पावर यहाँ पे तीन है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे क्या है वन है, और सभी ये मल्टीप्लिकेशन में है तो पावर आपकी ऐड हो जाएगी, यानी कि लिखेंगे ए की power three plus one plus one, यानी कि ये तीन और प्लस वन और प्लस वन। इसी तरह बी की पावर आपकी आएगी one plus three and plus one, यानी कि यहाँ से बी की पावर वन मिल रही, यहाँ पे थ्री मिल रही, यहाँ पे वन मिल रही। इसी तरह सी की पावर लिखेंगे one plus one plus three, क्योंकि यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन है, यहाँ पे सी की पावर कितना है थ्री है। अपॉन में क्या है आपका अंडर रूट, ठीक है, under root A B C. तो यहाँ से आपका ए पावर जब जुड़ेगी ए की पावर तीन और ये दो यानी कि पाँच मिलेगा। इसे इसी तरह से बी की पावर पाँच और सी की पावर क्या मिलेगा पाँच, अपॉन में क्या है अंडर रूट, और इस तरह से ये अंडर रूट आपका साथ में चलेगा अंडर रूट, ठीक है, under root A B C. अब क्या करने वाले हैं कि यहाँ पर under root whole under root ये है, यहाँ पर भी अंडर रूट है, तो अंश पे भी अंडर रूट है और हर पे भी अंडर रूट है, तो हम इसको एक फ्रैक्शन बना लेंगे, यानी कि इसको लिख सकते हैं अंडर रूट ए की पावर फाइव, बी की पावर फाइव, सी की पावर फाइव। इसी तरह से अपॉन में इसको लिखेंगे ए बी सी। अब क्या होगा कि जब आपकी ये पावर वन है, वन जाएगी ऊपर, यानी कि हो जाएगी माइनस, तो पाँच से एक घट के वापस आ जाएगी, यहाँ पे चार आ जाएगी। इसी तरह बी की पावर आपको चार मिलेगी, सी की पावर चार मिलेगी, और इसका ये लगा हुआ है अंडर रूट। जब ए की पावर फोर है, इसका अंडर रूट से अगर हम बाहर निकालेंगे तो इसकी जो पावर है वो हाफ होके बाहर आएगी, यानी ए स्क्वायर, बी स्क्वायर और सी स्क्वायर। तो इस तरह से ये क्वेश्चन सॉल्व होता है। तो इसको थोड़ा समझ लेते हैं कि आखिर ये पावर हाफ कैसे हो जाती है। एक एग्जाम्पल के लिए अगर हम समझाना चाहें, अगर आपका अंडर रूट एक्स स्क्वायर है, ठीक है, तो जब अंडर रूट से बाहर लिखते हैं तो एक्स की, एक्स की, सॉरी, एक्स ही आता है। क्यों? क्योंकि एक्स की पावर टू ये रहा और ये अंडर रूट का मतलब होता है वन अपॉइंट टू, यानी कि पावर में जो है टू से डिवाइड हो जाएगा, तो एक्स की पावर वन मिलेगी। इसी तरह से प्रोसेस एक समझते हैं, जैसे ए की पावर फोर था आपको, तो यहाँ पे क्या हमने किया, ए का फोर पावर है और ये पावर यहाँ पे होल पावर वन अपॉइंट टू बनेगी, तो टू से इसको कैंसिल करें, टू टू ज़ा फोर, यानी कि ए की पावर टू मिलेगी। तो इसी तरह से इसी का हमने यूज़ किया है, पावर अगर फोर होगी तो पावर उसकी हाफ होके आएगी टू, चार का आधा इस तरह से मिल जाएगा आपको। क्वेश्चन नंबर सिक्स समझते हैं। यहाँ पर ये दिया हुआ है कि यदि ए की पावर x बराबर बी और बी की पावर y बराबर ए, तो हमको प्रूव करना है एक्स वाई बराबर वन। तो इसको कैसे करेंगे, तो यहाँ से ए की पावर x बराबर लिखा हुआ है b, इसको मान लेंगे इक्वेशन फर्स्ट, और जो b की पावर आपका y बराबर है a, इसको मान लेंगे इक्वेशन नंबर सेकंड। तो यहाँ से क्या करेंगे कि जो इक्वेशन टू से जो a की वैल्यू है इसको हम इक्वेशन फर्स्ट में पुट करेंगे। कैसे देखते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे put the value of a from equation second in equation first, यानी कि a का मान समीकरण दो से समीकरण एक में रखने पर, यानी अब यहाँ पे a के प्लेस पे आपको रखना है, कितना रखना है, b की पावर y। ओके, यहाँ पे होल पावर a की पावर x थी, तो इसी तरह a की वैल्यू हमने रखी b की पावर y और होल पावर यहाँ पे क्या है x, तो x यहाँ पे लिख दिया बराबर b हो गया। ओके, अब यहाँ पे क्या है कि होल पावर है आपकी x, तो एक्स वाई का पावर से हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो इसको लिख सकते हैं एक्स वाई, बी की पावर एक्स वाई बराबर वी। जब याद रखेंगे जब आपका बीच में इक्वल का साइन होगा और दोनों मतलब एल एच एस और आर एच एस दोनों साइड में आपके बेस सेम है तो पावर का कंपैरिजन हो जाता है। यहाँ से पावर कितनी मिल रही, वन मिल रही, यहाँ से पावर मिल रही एक्स वाई, तो लिख देंगे घातों की तुलना से, घातों की हम तुलना कराएंगे, घातों की तुलना, से क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, एक्स वाई बराबर वन लिख सकते हैं। ओके, तो इस तरह से आपका देख सकते हैं जो आपको प्रूफ करना था यानी एक्स वाई बराबर वन, तो इस तरह से ये एक्स वाई बराबर वन आ गया। क्वेश्चन नंबर सेवन समझते हैं इसको। यहाँ पे आपको इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने का मतलब x की वैल्यू फाइंड करनी है। तो इसके लिए देख सकते हैं कि जो x के जितने भी टर्म हैं वो आपको पावर में दिख रहे हैं। तो अब इसको कैसे सिंप्लीफाई करेंगे? जब भी आपको पावर में मतलब पावर से सॉल्यूशन निकालना है, यानी कि घात से हमें उसका सॉल्यूशन निकालना है, तो बेस को सेम करना पड़ता है और उसके बाद जब हम बेस को सेम करेंगे तो हम घातों की तुलना करा लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि अंडर रूट, अंडर रूट का मतलब होता है घात एक बटा दो, यानी कि पावर हो गई है वन अपॉइंट टू। ओके, और होल पावर है टू एक्स प्लस थ्री, इस तरह से। फिर यहाँ पे यहाँ लिखा हुआ है ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को हम लिख सकते हैं फाइव इंटू फाइव, यानी कि फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, तो इसको लिख सकते हैं फाइव की पावर टू। ओके, यहाँ से फिर इसी तरह फाइव की पावर होल पावर है two x minus one. Okay, अब यहाँ पे क्या है कि एम एक रूल होता है कि x की पावर m है और यहाँ पे क्या अगर n है तो इस पावर का हो जाता है मल्टीप्लाई m into N. तो इसी तरह वन अपॉइंट टू का मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स प्लस थ्री से, और आगे भी इसी तरह से। तो इसको देखते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे हम two x plus three upon two, one upon two का जब टू एक्स प्लस थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो अपॉन में मतलब टू ही रहेगा, इज इक्वल टू आ जाएगा आपका फाइव की पावर टू। अब यहाँ पे क्या मल्टीप्लाई लगा हुआ है, मतलब अगर ब्रैकेट है, ब्रैकेट के बीच में मल्टीप्लिकेशन का ही साइन होता है, तो फाइव की पावर टू है या फाइव की पावर टू एक्स माइनस वन है, तो हम इसको क्या करेंगे, बेस सेम है तो पावर को ऐड कर देंगे, यानी कि टू एक्स माइनस हो जाएगा आपका वन हो जाएगा। अब यहाँ से फिर इसको सॉल्व करते हैं आगे, two x plus three upon में टू है इज इक्वल टू फाइव की पावर, ये आपका टू एक्स है और दो से मतलब वन जब घटाएंगे यानी कि प्लस का वन मिलेगा। ओके, अब यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इक्वल का साइन है इधर फाइव है और यहाँ भी फाइव है, यानी कि बेस आपका सेम है। और इस तरह से हम पावर का करा सकते हैं कंपैरिजन। तो यहाँ पे लिखेंगे हम घातों की तुलना से, घातों की तुलना से, तो घातों की तुलना कराते हैं। यहाँ पे पाँच की जो घात है वो है two x plus three upon two is equal to, यहाँ पे जो पावर है वो आपकी है टू एक्स प्लस वन। अब इसको हमें यहाँ से x की वैल्यू फाइंड करनी है, तो इसके लिए क्या करेंगे, इसके डिनोमिनेटर यानी हर में हम वन लेट कर सकते हैं। अब यहाँ से करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, इस तरह से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो two x plus three multiply करेंगे जब वन से, जब वन से मल्टीप्लाई करते हैं तो सेम ही रहेगा। अब यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई करना है two x plus one. Okay, तो यहाँ से two x plus three Is equal to two to ज़ा फोर एक्स और प्लस टू का वन में कराएंगे यानी कि प्लस का टू मिलेगा। इसके बाद जब हम इसको पक्षांतरण करके इधर लाएंगे यानी एल एच एस साइड में लाएंगे तो ये आपका हो जाएगा टू एक्स, ये प्लस का फोर है तो हो जाएगा आपका माइनस का four x is equal to two है। इस एल एच एस से जब वैल्यू जाएगी आर एच एस में तो इसका भी साइन चेंज होकर हो जाएगा माइनस। तो यहाँ से टू एक्स से जब फोर एक्स यानी कि दो जब वैल्यू है एक में प्लस है एक में माइनस है तो वैल्यू सब्ट्रैक्ट होगी, बट जो साइन होगा वो हमेशा जो ग्रेटर वैल्यू होगी उसका लगेगा, यानी कि यहाँ से आपका आ जाएगा माइनस का टू एक्स। इसी तरह इसका मिलेगा माइनस का वन। ओके, माइनस से माइनस कैंसिल कर सकते हैं तो इस तरह से मिल गया आपका एक्स बराबर वन अपॉइंट टू। तो ये हो गई आपकी एक्स की वैल्यू। तो क्या हमने किया, सबसे पहले पावर को सिंप्लीफाई किया, उसके बाद पावर का यहाँ पे जो है कंपैरिजन कराया, उसके बाद क्रॉस मल्टीप्लाई करके x की फाइनल वैल्यू हमें मिल गई। चलिए अब क्वेश्चन नंबर एट समझते हैं। तो यहाँ पे लिखा हुआ यदि a की पावर x बराबर m, a की पावर y बराबर n और a स्क्वायर बराबर इतना ये दिया हुआ है, इसकी सहायता से ये हमको सिद्ध करना है कि x y z बराबर वन। ओके, तो यहाँ पे ये एक दो तीन, तो तीन इक्वेशन है, पहले हम इनको लिखते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। यानी कि a की पावर x बराबर हो गया m, इसको इक्वेशन फर्स्ट लेट कर सकते हैं। A की पावर जो y बराबर क्या है n, इसको हम इक्वेशन सेकंड लेट कर सकते हैं। एंड जो a स्क्वायर बराबर है आपका m की पावर y, n की पावर x और होल पावर क्या है यहाँ पे z है, इसको इक्वेशन नंबर थ्री लेट कर सकते हैं। ओके, अब हम क्या करने वाले हैं कि जो m की वैल्यू है और n की वैल्यू, इसको इक्वेशन नंबर तीन में रखेंगे। क्यों रखेंगे? क्योंकि हमको x y z यहाँ पे बराबर वन जो है प्रूफ करना है, तो इसीलिए हमको m और n की ज़रूरत है नहीं, तो m और n की जो भी वैल्यू है वो हम इक्वेशन नंबर थ्री में पुट करेंगे। तो पुट करते हैं, तो यहाँ से इक्वेशन नंबर तीन में पुट करेंगे तो ए स्क्वायर बराबर आपका मिलेगा m, m के प्लेस पे क्या रखेंगे a की पावर x, ओके, और m की पावर है y, तो इसकी पावर हो जाएगी आपकी y हो जाएगा। ओके, इसी तरह n की पावर x है, n की वैल्यू कितनी है a की पावर y है, तो y लिखा, और इस पे n पे कितना पावर है x है, यानी कि n की होल पावर क्या है x है, n की वैल्यू हमने रखी है a की पावर y, तो इसी तरह x भी साथ में इसके लिखा जाएगा। ओके, फिर यहाँ पे देख सकते हैं होल पावर जो इस पे है वो कितनी है आपकी z है, तो ये z लिख लेंगे। अब क्या करेंगे, अब पावर का पावर से मल्टीप्लाई करने वाले हैं, यानी कि यहाँ पे हो जाएगा a की पावर एक्स वाई, ओके, इसी तरह से इंटू ए की पावर होगा एक्स वाई और होल पावर ये है आपकी z, तो इस तरह से होल पावर z लिख लेंगे। अब ए स्क्वायर ए स्क्वायर, ये साथ में चल रहा है आपका। तो मल्टीप्लिकेशन में क्या है, देख सकते हैं जो बेस है वो ए इंटू ए है, तो पावर को हम ऐड कर देंगे, यानी कि x y plus x y जब ऐड करेंगे तो हो जाएगा टू एक्स वाई। जैसे ए प्लस ए कितना होता है टू ए, तो इसी तरह x y plus same value जब ऐड करेंगे तो एक्स वाई, यानी कि सेम वैल्यू को ऐड करेंगे तो यहाँ पे टू एक्स वाई आपको मिल जाएगा। और होल पावर आपकी कितनी यहाँ पे जेड है, तो इस तरह से इसको जेड लिख लेंगे। ओके, फिर यहाँ पे मिलेगा हमें ए स्क्वायर बराबर, अब यहाँ से फिर से बन गया ए की पावर, मतलब ए की पावर एम और होल पावर एन है, यानी कि एम इंटू एन करेंगे, यानी कि आ जाएगा two x y z. Okay, अब यहाँ पे देख सकते हैं कि बेस जो है सेम है, इक्वल का साइन लगा हुआ है, बेस आपका सेम है, तो हम पावर का करा देंगे कंपैरिजन, यानी कि घातों की तुलना कराएंगे जब, तो हमको मिल जाएगा यहाँ से मिलेगा टू बराबर टू एक्स वाई जेड। और हमें वैल्यू फाइंड करनी एक्स वाई जेड की, तो जब एक्स वाई जेड लिखेंगे एक्स वाई जेड, तो ये टू लिख लिया, और जो टू मल्टीप्लिकेशन में था इसका जब हम मतलब पक्षांतरण करेंगे तो ये वाली जो वैल्यू है दो, ये मल्टीप्लाई में तो ये अपॉन में आ जाएगी इस तरह से टू। ओके, टू से टू कैंसिल होके जब डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा वन, एक्स वाई जेड बराबर क्या हो गया वन। तो इस तरह से यहाँ से ये आपका प्रूफ होता है, हेंस प्रूफ्ड। ओके, क्या करना था सिंपली ये हमको x y z one proof करना था, तो इसके लिए हमें एम एन की जरूरत थी नहीं, तो हमने क्या किया क्वेश्चन नंबर तीन में एम एन की वैल्यू पुट की। फिर यहाँ से जो घातांक सिद्धांत था उसका हमने यूज़ किया, एक्स वाई, यहाँ से x y, x y x y add होकर टू एक्स वाई मिल गया, और इस तरह से जेड से मल्टीप्लाई करेंगे टू एक्स वाई जेड मिलेगा। इसके बाद जो आपका बेस है ए, यहाँ भी ए है, जब बेस सेम होगा तो पावर का हम कंपैरिजन कराएंगे, यानी कि टू बराबर टू एक्स वाई जेड, तो टू अपॉन में आएगा, टू से टू कैंसिल होकर वन मिलेगा, तो एक्स वाई जेड बराबर वन, ये प्रूफ हो गया। क्वेश्चन नंबर नाइन समझते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं टू की power x plus six and eight की पावर एक्स प्लस वन, तो यहाँ से एक्स की वैल्यू हमको फाइंड करनी है, तो इसके लिए जो x है आपका वो पावर पे है, जब पावर पे होगा तो पावर का हमें कंपैरिजन कराना पड़ेगा, तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, जो बेस है उसको हमें बराबर करना पड़ता है। तो बराबर बस इतना ध्यान रखेंगे, जो बेस है उसको बराबर कैसे करें, बस इतनी सी बात है, क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। जैसे एट है तो एट को हम टू की पावर में ब्रेक करेंगे, तो कैसे ब्रेक करते हैं देखते हैं। जैसे एट है आपका, तो एट को एट में टू, टू से डिवाइड करेंगे, यानी कि दो चक्कू आठ, यानी कि टू फोर ज़ा एट। फिर इसी तरह फोर में कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा इसका टेबल, और टू का टू में जाएगा वन बार, तो यानी कि एट को हम लिखेंगे two into two into two, तो कितनी बार हमने इसको गुणे में लिखा हुआ है, तीन बार, तो यहाँ से एट को हम लिख सकते हैं टू की पावर थ्री। ओके, तो इसी चीज़ का यूज़ यहाँ पे करने वाले हैं। तो इसको लिखेंगे टू की power x plus six equal का साइन, यहाँ पे एट को लिख सकते हैं टू की पावर थ्री, तो आ जाएगा आपका टू की पावर थ्री। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो बेस है आपका यहाँ भी टू बन गया और यहाँ भी टू बन गया, और यहाँ पे आपका ये होल पावर था x प्लस वन, तो इस तरह से x प्लस वन लिख लिया। अब क्या करेंगे, टू की power x plus six is equal to आ जाएगा टू की पावर, ये पावर m है ये पावर n है, तो m इंटू एन करेंगे, यानी कि थ्री एक्स प्लस आपका थ्री होगा। थ्री का मल्टीप्लाई x के साथ कराएंगे थ्री एक्स मिलेगा, थ्री का वन के साथ करेंगे तो प्लस का थ्री मिलेगा। अब बेस आपका सेम बन चुका है तो पावर का कंपैरिजन करा देंगे, यानी कि घात की तुलना, तो घातों की तुलना से, तो यहाँ से पावर कितनी है आपकी x प्लस सिक्स है और बराबर कितना है थ्री एक्स प्लस थ्री है। तो अब इसका पक्षांतरण करेंगे, x को थ्री एक्स को जब इधर लाएंगे तो माइनस का हो जाएगा, इज इक्वल टू थ्री, आपका ये माइनस सिक्स से जो है इधर आएगा तो ये भी क्या हो जाएगा माइनस का होगा, पक्षांतरण करेंगे तो अब यहाँ से प्लस का मतलब वन एक्स है और माइनस का थ्री एक्स है, जब इसको घटाएंगे तो मिलेगा हमें माइनस का टू एक्स बराबर, यहाँ से भी जब इसको माइनस करेंगे तो माइनस का मिलेगा थ्री, ओके, क्योंकि जो ग्रेटर वैल्यू है वो आपकी माइनस की, तो इसीलिए माइनस का तीन आएगा। इसी तरह से वन एक्स से थ्री एक्स सब्ट्रैक्ट करेंगे तो माइनस थ्री एक्स जो है बड़ा, यानी कि इस तरह से। तो यहाँ से x बराबर माइनस से माइनस कैंसिल करेंगे तो x बराबर मिल जाएगा थ्री अपॉन टू। ये जो आपका टू था, ये वाला टू x के मल्टीप्लिकेशन में था, इसका जब पक्षांतरण करेंगे तो ये अपॉन में आ जाएगा। तो फाइनल तरीके से x बराबर थ्री अपॉन टू इसका आंसर हो गया। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन इसको समझते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये इस तरह से क्वेश्चन लिखा हुआ है और यहाँ पे आपका डिवाइड का साइन है। तो सबसे पहले जो डिवाइड है इसको हम मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे, उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। जैसे फाइव लिख लेंगे इंटू अंडर रूट का मतलब होता है घात एक बटा दो, ओके। इसी तरह फाइव की पावर थ्री, जब ये डिवाइड का साइन है इसको हम चेंज करेंगे मल्टीप्लाई में तो क्या होगा कि जो ये आपका मतलब लिखा हुआ है फाइव अपॉन वन, तो जब मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे तो ये जो फाइव है ये अपॉन में आ जाएगा, यानी फाइव की पावर थ्री अपॉन टू और ये आपका ये वन यहाँ पे आ जाएगा, ओके। यानी कि ये जो फ्रैक्शन है ये चेंज हो जाएगी जब हम जो डिवीज़न का साइन है उसको मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे। इज इक्वल टू क्या है यहाँ पे फाइव की पावर ए प्लस टू। तो इस तरह से अब यहाँ पे फाइव की power one plus one upon two plus three, क्योंकि मल्टीप्लिकेशन में देख सकते हैं कि फाइव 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 यानी कि जो बेस है वो सेम है, तो पावर को हम विद साइन ऐड कर रहे हैं। यहाँ पे यहाँ पे वन पावर मिल रही, यहाँ पे वन अपॉइंट टू मिल रही, यहाँ पे थ्री मिल रही है। और फिर इस तरह से इसको जब हम मतलब जो हर से जब हम इसको अंश पे ले जाएंगे तो पावर का जो साइन है वो हो जाएगा चेंज, यानी कि माइनस का थ्री अपॉइंट टू बन जाएगा, इज इक्वल टू फाइव की पावर ए प्लस टू मिल गया। अब इस तरह से इस फ्रैक्शन को हमें सॉल्व करना है, तो कैसे सॉल्व करेंगे? सबसे पहले इसका जो यानी कि जो टू है और यहाँ पे वन लिखा हुआ, यहाँ भी वन है अपॉन में टू, मतलब इसका जो एलसीएम है वो टू आएगा। तो टू का वन में मल्टीप्लाई करेंगे टू मिलेगा, ये वन रहेगा, टू का थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स मिलेगा, इंटू फाइव की power minus three upon two is equal to five की पावर ए प्लस टू। अब इसको सॉल्व करना है हमको, तो टू प्लस वन यानी कि थ्री और सिक्स यानी कि हो गया आपका पूरा नाइन, तो nine upon two into five की power minus three upon two is equal to five की पावर ए प्लस टू। फिर से यहाँ पे हम एक रूल अप्लाई करेंगे कि मल्टीप्लिकेशन में जो आपका बेस है वो सेम है तो पावर भी साइन ऐड हो जाएगी, यानी कि फाइव की पावर लिखेंगे nine upon two minus three upon two is equal to five की पावर ए प्लस टू। यहाँ से क्या है कि जो हर है वो दो है, यानी कि अंश को हम जैसे ही सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, यानी कि फाइव की नाइन से थ्री जाएगा कितना मिलेगा six upon two is equal to five की पावर ए प्लस टू। अब यहाँ से जब हम टू का डिवाइड करेंगे सिक्स में, टू वन जा वन, टू थ्री जा सिक्स, यानी मिलेगा हमको फाइव की power three is equal to five की पावर ए प्लस टू। ओके, तो अब यहाँ पे देख सकते हैं कि जो बेस है आपका वो सेम बन गया, तो हम पावर का यहाँ पे कंपैरिजन कराएंगे, यानी हमको मिलेगा थ्री इज इक्वल टू घात की तुलना कराएंगे ए प्लस टू, यहाँ वैल्यू हमें को निकालनी थी ए की, तो इस टू को इधर लाएंगे तो आ जाएगा आपका माइनस का, तो ए की वैल्यू क्या मिल गई यहाँ से वन मिल गई। तो इसको एक बार फिर से समझ लेते हैं, इस तरह से सॉल्व हो गया है तो दोबारा से समझेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे जब अंडर रूट का मतलब होता है पावर वन अपॉइंट टू, तो पावर वन अपॉइंट टू लिख लिया, इस तरह से इसको दोबारा से हमने यहाँ पे नोट कर लिया। और जब यहाँ पे डिवीजन का मल्टीप्लाई में किया तो ये जो है चेंज हो जाएगी, फ्रैक्शन वन अपॉन फाइव की पावर थ्री अपॉइंट टू हो जाएगा, इज इक्वल टू फाइव की पावर ए प्लस टू मिल गया। अब यहाँ पे क्या है कि मल्टीप्लिकेशन में फाइव और ये फाइव ये फाइव, यानी कि बेस आपका सेम है, तो पावर को हम विद साइन ऐड करेंगे कि one one point two plus three, इसको जब सॉल्व आउट करेंगे तो हमको ये फाइनली फ्रैक्शन मिलेगी नाइन अपॉइंट टू। ओके, तो फाइव की power minus three upon two is equal to इतना। अब इसके बाद क्या है कि फिर से वही रूल अप्लाई करेंगे कि मल्टीप्लिकेशन में आपका बेस जो है फाइव वो सेम है, तो फाइव की पावर नाइन अपॉइंट टू और ये पावर हो गया माइनस थ्री अपॉइंट टू, इसको यहाँ पे लिख लिया। अब यहाँ पे जो हर देख सकते हैं, यहाँ भी टू है यहाँ भी टू है, तो अंश को जो भी लिखा हुआ हम वैसे लिख लेंगे नाइन माइनस थ्री यानी कि हमें मिलेगा सिक्स, और जब हम टू से डिवाइड करेंगे सिक्स में तो आपको मिल जाएगा थ्री, यानी कि फाइव की power three is equal to ये फाइव की पावर ए प्लस टू। अब यहाँ पे क्या है, इक्वल का साइन लगा हुआ है और आपका बेस देख सकते हैं फाइव है, यहाँ भी क्या है फाइव है, तो यहाँ पे हम जो है जो पावर है पावर का कराएंगे कंपैरिजन, यानी कि थ्री Is equal to a plus two, यहाँ से देख सकते हैं। फिर टू का जब हम पक्षांतरण करेंगे यानी कि टू को जब हम एल एच एस साइड में लेके आएंगे तो प्लस का ये बन जाएगा आपका माइनस का, तो थ्री माइनस टू, यहाँ से ए की जो वैल्यू है वो मिल जाएगी आपकी वन। तो ये इस तरह से आपका जो है आंसर हो गया। प्यारे दोस्तों, अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं और वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को आप लाइक कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और जो भी आपकी क्वेश्चन से रिलेटेड प्रॉब्लम है उसको नीचे आप टाइप कर देंगे तो जो भी प्रॉब्लम होंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में वो सॉल्व कर दी जाएंगी। और आपका वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।